अगर हमारे बकरे को सर्दी ज़ुकाम हो जाता है तो हमें क्या करना चाहिए? सर्दी ज़ुकाम को हमें कभी भी अवॉइड नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये हमारे बकरे के बिज़नेस को बहुत पीछे खींच लेगा और हमारे बकरे की ग्रोथ को बढ़ाने से रोकेगा तो ज़रूर, बल्कि उसको घटा भी देगा। तो हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसको किस तरीके से हमें कंट्रोल करना चाहिए और किस तरीके से हमें ऑब्ज़र्व करना है, हमें चेक करना है कि इसको सर्दी ज़ुकाम है कि नहीं है। तो क्या-क्या वो लक्षण हैं। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए कि ताकि मैं आपको साइंटिफिक तरीके से और प्रॉपर जानकारी के साथ आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दे सकूं। तो हमें क्या-क्या ऑब्जर्वेशन रखना चाहिए? सबसे पहले तो उसकी जो नाक होती है, नाक बहना, और जो बकरा खाना छोड़ देता है, इनएक्टिव हो जाता है, एक तरफ कोने में बैठ जाएगा। सबसे ज़्यादा तो नाक बहना होता है उसके अंदर, नाक गीली गीली ज़्यादा हो जाती है। नाक गीली तो रहती है, गीली नाक होना हेल्दी रहती है, मगर बहुत ज़्यादा नाक बहने लग जाती है, जैसे बच्चों की नाक बहती है वैसे बकरे की नाक बहने लग जाती है, या तो बहुत ज़्यादा हो जाता है तो खांसने भी लग जाता है। उस कंडीशन में हमें सबसे पहले इंजेक्शन देना चाहिए एंड्रोफ्लॉक्सिन। एंड्रोफ्लॉक्सिन इंजेक्शन होता है तो वन एम एल पर टेन के जी के हिसाब से हमें वो इंजेक्शन देना है। अगर थर्टी के जी का है तो उसके अंदर तीन एम एल का इंजेक्शन लगाना है सिरिंज से। सत्रह अठारह नंबर की छोटी सिरिंज रहेगी, छोटी सुई रहती है तो, और ये साइज़ भी इसका मोटा रहता है, तो बकरे की स्किन में इंट्रामस्कुलर लगाना पड़ता है, गले में लगा सकते हैं या पुट्ठ में लगा सकते हैं पीछे, तो ये आप लगाइए, इससे ये निडल मुड़ेगी भी नहीं और प्रॉपर तरीके से लग जाएगी और अंदर इंट्रामस्कुलर में लगेगी। बकरा पालते हैं और काफ़ी सारे क्वांटिटी में पालते हैं तो इंजेक्शन आपके लिए सहूलियत रहता है, इकोनॉमिकली रहता है, और दूसरा ये कि इंजेक्शन का सेंट परसेंट असर होता है जानवर के ऊपर। खाने में ये रहता है कि अगर आप उसको दवा पिलाएंगे, मेडिसिन को चूर के पिलाएंगे, तो आधा तो वो थूकेगा, आधा उसका डाइजेस्ट होएगा या नहीं होएगा, उसके ऊपर किस तरीके से असर कर रहा है नहीं कर रहा है, बॉडी ऑलरेडी स्ट्रेस पर है। तो इंजेक्शन सबसे बेस्ट है ऑप्शन रहता है इस टाइम पे। दूसरा आपको दवाई देना है meloxicam paracetamol. Meloxicam paracetamol same dose रहेगा, वन एम एल पर टेन के जी पर रहेगा। इसमें बकरी प्रेग्नेंट भी होएगी तो भी उसके अंदर काउंट है, प्रेगनेंसी सेफ इंजेक्शन मैं बता रहा हूँ इसके अंदर। इसकी कैप्सूल भी आती है, वो भी मैं बताऊंगा, बट फर्स्ट डोज जो रहेगा हमारा पावरफुल डोज रहेगा, वो इंजेक्शन डोज रहेंगे मेलॉक्सिकैम पैरासीटामोल। ये दूसरा हमारा इंजेक्शन था। तीसरा हमारा इंजेक्शन रहेगा vitamin B twelve, B one, B six, ये भी वन एम एल पर टेन के जी पर रहेगा। और उसके बाद जब आप ये तीनों इंजेक्शन दे देंगे, आप यकीन मानिए एक दिन में ही आपका बकरा तैयार हो जाएगा, रेडी हो जाएगा, सर्दी ज़ुकाम उसको ख़त्म हो जाएगी। मगर यहीं पर ही आपको रुकना नहीं है, ये समझना नहीं है कि आपका बकरा एकदम ठीक हो गया। वायरल हमेशा तीन दिन रहता है, ये ज़रूरी नहीं है कि आप तीनों दिन ही उसको इंजेक्शन देते रहें। अब इंजेक्शन तो आपका फर्स्ट पावरफुल डोज था, अब आपको उसके लिए क्या करना है, फॉलो अप डोज देना है। मेलॉक्सिकेम का बोलस आता है, बोलस आप इस्तेमाल करें। बोलस हाफ बोलस, बड़ा जानवर है तो हाफ बोलस पीस कर उसको सुबह शाम दें। बेंजोइन, टिंचर बेंजोइन लिक्विड होता है, टिंचर बेंजोइन को पानी में घोलकर उसकी भाप दें। टिंचर बेंजोइन का जो नाक बहेगी वो बिल्कुल सूख जाएगी उसकी नाक, टिंचर बेंजोइन। और अगर तीन दिन में भी अगर ठीक नहीं हो रहा है तो ये एक्सपेरिमेंट करना बंद कर दीजिए आप। आप डॉक्टर को कंसल्ट करें तुरंत, क्योंकि कुछ केसेस में लंग्स के अंदर कीड़े होते हैं, उसका भी सिम्टम ये रहता है कि आप दवाई दे देते हैं मगर वो एक हफ़्ता, दो हफ़्ता, तीन हफ़्ता हो जाता है, खांसने लगता है बकरा, सुबह ठीक रहता है, शाम के वक्त उसको सर्दी हो जाती है, नाक बहने लग जाती है, थोड़ा सा दौड़ेगा बकरा फिर खांसने लग जाएगा, हाँफ जिसको कहते हैं हाँफ ही आने लग जाएगी, खांसने लग जाएगा। तो आप उस कंडीशन में बकरे को दिखा दें। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप किस तरीके से आपके बकरे का ट्रीटमेंट करते हैं आप चाहें तो मेरे को कमेंट बॉक्स में भी लिख के बता सकते हैं। और अगर उसके अलावा भी आपका कोई क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।